गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं वितुल शर्मा आप सभी का StudyIQ पर स्वागत करता हूं। बेटा बस अभी मैथ्स की क्लास ओवर हुई थी, इसीलिए थोड़ा सा टाइम लग गया, इसलिए थोड़ा सा दो चार मिनट हम लेट हो गए हैं। तो चलिए भी आगे शुरू करते हैं। बेटा आज जो हम पढ़ने जा रहे थे वो है Cube And Cuboid, जिसका आज हम सेकंड पार्ट पढ़ेंगे और इसी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं भैया, ठीक है। कल जो हमने सीखा था उसी को हम थोड़ा सा पहले एक बार फटाफट गो थ्रू कर लें, क्योंकि वो चीज़ें नहीं पता होंगी तो मुश्किल हो जाएगा। तो मैंने आपको कुछ चीज़ें समझाई थी क्या कि जैसे एक क्यूब होता है, ठीक है ना, क्यूब में टोटल फेसेस होते हैं सिक्स फेस। यदि उसको छोटे छोटे स्मॉल क्यूब्स में कट कर दें तो total number of small cube कैसे निकालते थे? टोटल हम total number of small cube, उसका मैंने फॉर्मूला लिखाया था क्या, एन क्यूब। क्या फॉर्मूला लिखाया था? N cube. Total number of small cube कितने थे? N cube. अब मैंने लिखाया था थ्री फेस, ऐसे कितने हैं जिनके तीन फेस दिखाई दे रहे हैं, वो हमारे थे भी एट, कॉर्नर वालों के ही एट थ्री फेस दिखाई देते थे। इसी तरह टू फेस वाला जो फॉर्मूला था, टू फेस के कितने थे भाई, टू फेस वाला था क्या, मैंने क्या लिखाया था, n minus two into twelve, n minus two into twelve, n minus two into twelve. Two face वाले कितने थे, n minus two into twelve. इसी तरह वन फेस वाले कितने होंगे, वन फेस वाले होंगे n minus two का स्क्वायर, क्या था भाई, n minus two का स्क्वायर इंटू कितना भी सिक्स, n minus two का स्क्वायर इंटू सिक्स। और नो फेस, it means जिनका एक भी फेस नहीं दिखाई दे रहा था, it means जो अंदर छिपे हुए थे उनकी यदि हम बात करें तो वो कितने होंगे भाई, उसका था n minus two का क्यूब। ऐसा कुछ लिखाया था मैंने। बात को मैं दोबारा से समझा देता हूँ भाई। Total number of small cube, two face, three face, one face, no face, इनका मीनिंग क्या है इनको जरा समझ लीजिए, यहां से फिर समझिए। हाँ देखो बेटा, जैसे मैंने कल भी समझाया था इसमें, जैसे ये छोटे छोटे एक ये तो है तो क्यूबॉइड, लेकिन मैं अभी क्यूब की यदि हम बात करें तो क्या कैसे कह सकता हूं मैं, ये छोटे छोटे क्यूब इसमें से मैंने कट किए, ये वाला ये वाला छोटे छोटे क्यूब है। अब यदि आप कॉर्नर वाले को देखते हैं तो कॉर्नर वाले के तीन फेस दिखाई दे रहे हैं, यहां से, यहां से और यहां से। कॉर्नर वाले के कितने फेस दिखाई दे रहे हैं, तीन। ये कॉर्नर वाले के जस्ट बराबर में जो है इनके कितने फेस दिखाई दे रहे हैं, दो। It means वो यहां से भी यहां से भी है, तो इसमें भी छह, इसमें भी सिक्स फेस हैं, लेकिन सिक्स ना दिखाई देकर हमें कितने दिखाई दे रहे हैं, दो दिखाई दे रहे हैं, एक यहां और एक यहां। यदि मैं इसकी बात करता हूं, इसके भी कितने फेस दिखाई दे रहे हैं, दो, एक यहां से दिखाई दे रहा है, एक यहां से दिखाई दे रहा है।
और यदि आप कॉर्नर पे फिर चले जाते हैं तो कॉर्नर वाले के कितने दिखाई दे रहे हैं भाई, कॉर्नर वाले के कितने दिखाई दे रहे हैं, तीन फेस दिखाई दे रहे हैं। ऐसे ही तो कुछ सीखा था हमने, क्लियर है। अब देखिए भाई, अब जरा वन फेस वाले कौन से होंगे, दे, देखिए ये कॉर्नर वाले तो तीन फेस वाले हैं, इनके जस्ट बराबर वाले टू फेस वाले। अब ये वाले जो हैं यहाँ पर जो है देखो ये केवल एक ही फेस नजर आ रहा है, इस वाले क्यूब का केवल एक सिंगल फेस, इस वाले क्यूब का भी एक सिंगल फेस, इस वाले क्यूब का भी एक सिंगल फेस, इसका भी एक सिंगल फेस, इसका भी एक सिंगल, तो इनके तो केवल एक एक सिंगल फेस ही नजर आ रहे हैं, तो बाकी फाइव फेस क्या है अंदर छिपे हुए हैं। तो ऐसे इनको कहते हैं वन फेस वाला, केवल वन फेस ही हमें दिखाई दे रहा है, वन फेस ऑन, क्लियर है। अब रही बात नो फेस, नो फेस वाले कौन से होंगे, जो अंदर फंसे हैं, छोटे वाले क्यूब जो अंदर फंसे हैं, जिनका एक भी फेस बाहर की तरफ नहीं आ रहा है, है तो सिक्स लेकिन एक भी फेस बाहर से दिखा नहीं दिखाई दे रहा है, तो उन्हें कहेंगे भाई हम नो फेस वाले। उनके लिए हमने कुछ ऐसे ही फॉर्मूले लिखे थे, लेकिन ये क्यूब के लिए थे। चलिए अब जरा इनको समझ लेते हैं क्या है। इससे यदि मैं एक आपसे पहले क्वेश्चन पूछता हूं, आपको सभी का जवाब देना है, क्या कि मैं यदि आपसे ये कहता हूं मेरे पास एक क्यूब है जिसकी डायमेंशन है भाई, एक बड़ा क्यूब है जिसकी डायमेंशन है 15 centimetre by 15 centimetre by 15 centimetre, ठीक है। अब मैंने क्या किया, एक एक सेंटीमीटर के छोटे छोटे जो स्मॉल क्यूब है, सॉरी एक नहीं तीन तीन सेंटीमीटर के स्मॉल क्यूब में मैंने कट किया, तो 3 centimetre by 3 centimetre by 3 centimetre के मैंने छोटे छोटे क्यूब में उसको कट कर दिया। तो आपको ये बताना है कि इसमें टोटल कितने क्यूब होंगे, हाँ स्मॉल क्यूब कितने हैं, टोटल स्मॉल क्यूब कितने होंगे, थ्री फेस वाले कितने हैं, टू फेस वाले कितने हैं, वन फेस और नो फेस वाले कितने हैं, फटाफट जवाब दीजिए। हम्म, ठीक है, हाँ। इनका जवाब दीजिए भाई कितने कितने होंगे। हाँ बहुत अच्छे भाई, बहुत बढ़िया। हाँ जवाब देना शुरू कीजिए कि ये बताइए वन फेस वाले टोटल कितने हैं, वन फेस के कितने हैं, थ्री फेस कितने हैं, ठीक है ना, हाँ, और नो फेस कितना है, इस तरह से आपको जवाब देना। देखिए भाई सिंपल सी बात है, सबसे पहली चीज आपको यहाँ एक एन दिखाई दे रहा होगा, ये एन का मीनिंग क्या है, एन को कैसे फाइंड करें। एन की यदि हम बात करें तो जो एन होगा वो एन कैसे निकालेंगे, जो जैसे बड़ा वाला क्यूब है उसकी हर एक साइड क्या है, लेंथ विड्थ हाइट सब क्या है 15 है, छोटे वाले की क्या है भाई 3 3 3, तो इसका मीनिंग बड़े वाले को कि एक जो साइड है उसको छोटे वाले की साइड से डिवाइड कर दूंगा तो 15 बाई 3 इट मीन्स कितना आ गया भाई 5 इसका मीनिंग ये हुआ कि जो n है, n की वैल्यू कितनी हो गई भी 5, और जब n की वैल्यू 5 हो गई तो 5 का क्यूब, और 5 का क्यूब कितना होता है बेटा 125। तो total number of small cube कितने होंगे, 125 होंगे। Total number of small cube कितने होंगे, 125। अब रही बात थ्री फेस, थ्री फेस वाले तो आपको पता ही है भाई हमेशा आठ ही होंगे, वो कॉर्नर वाले हैं तो 8 ही होंगे, क्लियर। अब रही यहाँ पर बात टू फेस वाले कितने होंगे, तो टू फेस वाले हम कैसे निकालेंगे, तो n की वैल्यू यदि आप देखें तो n की वैल्यू ऑटोमेटिक आ चुकी है, कितना भी 5 आ चुकी है। n की वैल्यू 5 आ चुकी है तो 5 माइनस 2, तो 5 माइनस 2 कितना हुआ 3, 5 माइनस 2 इंटू क्या करें भाई 12 कर दें, इंटू क्या करें 12, तो 12 और बारह तीन छत्तीस, तो 36 आ गया। तो 36 स्मॉल क्यूब ऐसे होंगे हमारे पास जिनके कितने फेस दिखाई दे रहे होंगे, 2। अब इसी तरह वन फेस वाले कितने हो जाएंगे, n की वैल्यू यदि मैं 5 रखता हूं तो 5 माइनस 2 कितना हुआ 3, 3 का स्क्वायर 9 इंटू 6 तो 54 आ गया। अब इसी तरह यदि हम देखें नो फेस वाले कितने होंगे, तो n की वैल्यू कितनी आ गई, n की वैल्यू 5, 5 माइनस 2 it means 3, 3 का क्यूब 27, 3 का क्यूब कितना हुआ 27। तो हमने यहाँ से कई चीजें सीखी, क्या कि total number of small cube कितने हैं 125, थ्री फेस वाले कितने हैं 8, टू फेस वाले कितने हैं 36, वन फेस वाले कितने हैं 54 और नो फेस वाले कितने हैं भी 27। क्या ये बातें समझ में आती हैं? पक्का? हाँ हाँ भाई। बेटा जो बच्चे आज पहली बार ये वाली चीज़ देख रहे हैं तो जो लास्ट वीडियो है, it means जो कल वीडियो हुई थी, जो कल क्लास हुई थी, आप उसको भी एक बार देख लें, क्योंकि उसको मैंने यहाँ पर वहाँ पर पूरा डिटेल से समझाया हुआ है कि ये चीज़ कैसे बनाई, फॉर्मूले कैसे बने थे, वो सारी चीज़ें मैंने डिटेल में समझाई हुई हैं। तो ये ऐसे स्टूडेंट जो आज पहली बार ये चीज़ें देख रहे हैं तो आप लोग इससे जो प्रीवियस वीडियो है, it means कल की जो क्लास थी cube And Cuboid की, तो वो ज़रूर देख लें, तो उससे आपको वा-, आज वाला बिल्कुल समझ में आता चला जाएगा। ठीक है, चलिए अब यहां से यदि मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा यहां पर ऐसे कर दूं भाई, ध्यान से समझना, देखिए अब जरा ध्यान से समझना, क्वेश्चन के लैंग्वेज को समझना। A coloured cube is cut into 64 smaller cubes.
Then how many, अब सब ध्यान से इसका जवाब देना, then how many smaller cube are formed which have minimum two face painted. अब क्वेश्चन का जवाब दीजिए भाई, आपके हिसाब से क्या जवाब होगा? हाँ जरा ध्यान से समझिए। हम्म क्वेश्चन की लैंग्वेज को आप लोग ध्यान से समझिए, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है उसको समझिए। हम्म उसने हमसे क्या कहा कि एक कलर्ड क्यूब है जिसको हमने 64 छोटे छोटे स्मॉल क्यूब में कट किया। अब आपको बताना है कि ऐसे कितने स्मॉल क्यूब है जो जिनके मिनिमम दो फेस क्या होंगे, पेंट होंगे। मिनिमम दो फेस क्या होंगे, पेंट होंगे। बताइए भाई। हाँ, मिनिमम दो फेस क्या होंगे, पेंट होंगे। भाई प्रमोद का आंसर 24 है, हाँ गीतांजलि का भी आंसर हाँ 24 है, रमे रामेश्वरी 24, अजय 24, आशीष, रितेश, धीरज, सभी का आंसर 24 आ रहा है। और मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं कि भाई आप सभी का आंसर गलत है, आप सभी का आंसर गलत है। रिचा का आंसर बिल्कुल सही है भाई, रिचा का, आयुष का आंसर सही है, हाँ रितेश का आंसर सही है, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड, इनका आंसर बिल्कुल सही है भाई। राइट आंसर इज 32, ना कि कितना भी 24, ये बिल्कुल गलत है। अब आप कहेंगे सर ऐसा क्यों भाई, ऐसा क्यों? क्योंकि आपने आधा सेंटेंस पढ़ा, पूरे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा ही नहीं, इसीलिए आप पेपर में भी गलती करते हैं। देखो आप यहां पर ध्यान सुनो, उसने क्या कहा कि एक कलर्ड क्यूब है, बड़ा क्यूब है, जिसको हमने छोटे छोटे स्मॉल क्यूब में कट किया। कितने स्मॉल क्यूब? 64 स्मॉल क्यूब में मैंने कट किया है। अब ये टोटल दिया है, टोटल इसका मीनिंग टोटल हम कैसे निकालते थे याद है ना, टोटल कैसे निकालते थे, एन क्यूब, याद आया? तो एन की वैल्यू हम फाइंड कर सकते हैं। तो N cube, N cube it means कितना है अभी 64, तो यहां से यदि आप एन की वैल्यू निकालेंगे तो कितना होगा, क्यूब रूट ऑफ 64, तो आंसर ये 4, एन की वैल्यू क्या आ गई 4, ये तो एन की वैल्यू आई।
अब इसने पूछा है how many smaller cube are form, कितने स्मॉलर क्यूब हम बना सकते हैं विच हैव मिनिमम, इस वर्ड पे ध्यान दीजिए, मिनिमम टू फेस पेंटेड, कम से कम दो फेस पेंट होने चाहिए, कम से कम दो। इसका मीनिंग दो से ज्यादा भी हो सकते हैं। तो इसका मीनिंग ये हुआ कि हमें क्या क्या करना है, किस किस को लेना है। एक तो हमें लेना है जिनके दो फेस दिखाई दे रहे हैं, दो फेस वाले, और वो साथ में इंक्लूड कर रहे हैं जिनके तीन फेस, क्योंकि इसने क्या लिखा, मिनिमम टू फेस, कम से कम दो फेस, तो इसका मीनिंग दो से ज्यादा भी फेस दिखाई दे सकते हैं। अब दो फेस के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या था, वो था n minus two into twelve. तो n की वैल्यू हमारी आ चुकी है फोर, तो फोर माइनस टू इंटू ट्वेल्व, तो यहां से कितना आ जाता है भाई, चौबीस दूनी अड़तालीस, सॉरी इंटू ट्वेल्व, तो बारह दूनी चौबीस, तो चौबीस ऐसे स्मॉल क्यूब हैं जिनके दो फेस दिखाई दे रहे हैं, लेकिन उसने मिनिमम टू बोला तो इसका मीनिंग थ्री फेस वाले भी इंक्लूड हो जाएंगे, और थ्री फेस वाले कितने हैं, आठ, तो इन दोनों को यदि आप ऐड करोगे तो twenty four plus eight, it means right answer is thirty two. तो आंसर कितना है भाई, thirty two is the right answer. ये बात हुई ना, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड। हाँ क्लियर। चलिए आगे चले, चलिए नेक्स्ट देखिए भाई, नेक्स्ट देखिए क्या है। हम्म। अगला देखिए भाई, अगला क्वेश्चन देखो क्या था, उसको समझिए। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए भाई क्या है। अब एक और ऐसा ही क्वेश्चन है, इसने कहा a coloured cube is cut into 125 smaller cubes, clear है, of length 2 centimeter, of length 2 centimeter. तो पहला क्वेश्चन ये है, find length of bigger cube, and second one question ये है, how many smaller cube are there which have one surface painted? हम्म, चलिए बताइए भैया इसका आंसर क्या होगा ये बताइए, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। 54। हम्म, बताइए बताइए भाई, दोनों ही आंसर दीजिए भाई। दो मैंने क्वेश्चन यहां से पूछे, एक नहीं पूछा है मैंने, दो क्वेश्चन आपसे यहां पर पूछे हैं। हम्म, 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 बताइए भाई आंसर क्या होगा। देखिए यहां पर ध्यान दीजिए बेटा, यहां पर समझिए भाई। पहली चीज उसने क्या कहा कि भाई एक कलर्ड क्यूब है, उसको हमने छोटे छोटे 125 स्मॉल क्यूब में कट किया, 125 स्मॉल क्यूब में कट किया। तो यहां से यदि हम देखें तो एन क्यूब आ रहा है, यहां पर कितना है 125। तो सिंपल सी बात यह है कि एन क्यूब जो है वो किसके बराबर है 125 के। तो आप यहां से सोचिए कि एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, ये किसका क्यूब है 5 का, तो एन की वैल्यू हो गई 5। अब यहां से पहला क्वेश्चन ये पूछा है कि जो एक और चीज हमें दी है, जो छोटे वाला क्यूब बना रहे हैं उसकी साइड कितने की है, एक साइड है 2 की, और हमारे पास एन का मीनिंग क्या है कि एक उस पर कितने भी 5 है, ऐसे 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, ऐसे ही तो है ना। तो हर एक पर कितने भी 5 5 है, और लेकिन एक छोटे वाले की कितनी लेंथ है 2 सेंटीमीटर, ये 2, ये 2, ये 2, ये और 2 ये, तो टोटल कितना हुआ 2 2 के हिसाब से देखें तो 10 बनता है। तो बड़े वाले की यदि हम देखें तो बड़े वाले की जो क्यूब है, बड़े वाले क्यूब की जो लेंथ है वो कितनी है भाई 10 सेंटीमीटर की है। बड़े वाले क्यूब की जो लेंथ है वो 10 सेंटीमीटर की है। क्लियर है? तो पहली चीज तो ये आ गया भाई, इसका जो आंसर ये हुआ वो कितना हुआ 10 की है।
जो बड़ा क्यूब है वो कितने की है भाई, 10 की है। अब रही बात यहां पर देखिए अगला क्वेश्चन देखो, उसने क्या कहा, how many smaller cube are there which have one surface painted. केवल एक सरफेस पेंट चाहिए हमें। तो पहले तो n की वैल्यू बताओ, n की वैल्यू तो हमें हमारी आ चुकी है अभी 5, n की वैल्यू 5 आ चुकी है। एक सरफेस पेंट चाहिए तो यहां पर यदि हम देखें एक सरफेस पेंट चाहिए तो यहां पर क्या आ जाएगा, n माइनस टू का होल स्क्वायर इंटू सिक्स, n की वैल्यू है कितनी, 5, ठीक है ना, n की वैल्यू क्या है 5 माइनस टू का स्क्वायर इंटू सिक्स, ठीक है। तो यहां से कितना है, 3 का स्क्वायर नौ छह चौवन, फिफ्टी फोर, क्लियर है। अब यहां पर एक बात याद रखना, ध्यान समझना भी, हम्म, यदि यहां पर एटमोस्ट लिखा होता है, एटमोस्ट वन सरफेस पेंटेड, कि ज्यादा से ज्यादा एक ही सरफेस पेंट हो, at most one surface painted, clear है, one surface painted, at most one surface painted, clear है। तो अब उस केस में क्या करेंगे, एटमोस्ट वन सरफेस पेंटेड का उसमें क्या करेंगे कि भाई यहां पर एक और चीज जोड़ लेना अभी इस क्वेश्चन में, ओनली वर्ड जोड़ लेना अभी, अभी तो पहले तो ओनली, जब ये 54 निकाला ना तो 54 ये तब आ रहा है जब ओनली वन सरफेस पेंटेड है, ओनली वन सरफेस पेंटेड है। अब मेरी बात को ध्यान समझो, जो ये क्वेश्चन है इसमें यहाँ पर ओनली वर्ड और जोड़ लेना, ओनली वन सरफेस पेंटेड, केवल एक ही सरफेस पेंट हो, तो आंसर कितना आया अभी 54 आ गया। अब यदि मैं यहां से इसको हटा के, ओनली वर्ड को हटा के, मैं यदि आपसे कहता हूं क्या कि एटमोस्ट ज्यादा से ज्यादा कितना भी एक, ज्यादा से ज्यादा एक ही फेस पेंटेड हो, तो तब आंसर क्या आएगा, एटमोस्ट वन सरफेस पेंटेड, तो तब आंसर क्या आएगा। तब यदि आप देखेंगे तो आपको ध्यान देना होगा क्या कि भाई इसका मीनिंग ये हुआ कि इसमें अब जो होंगे कौन-कौन से काउंट होंगे, एटमोस्ट का मीनिंग हुआ ज्यादा से ज्यादा एक, ठीक है ना, तो इसका मीनिंग एक से ज्यादा नहीं होना चाहिए, या तो हो ही ना या फिर एक हो, तो जीरो इट मीन जिनका एक भी फेस नहीं दिखाई दे रहा, और एक ही आ गया वन फेस वाले। अब वन फेस वाले तो ऑटोमेटिक अभी हमने काउंट किए थे वो कितने थे 54, और जीरो, जीरो का मीनिंग है नो फेस वाले, नो फेस वाले हम कैसे फाइंड करेंगे भाई, एन माइनस टू का क्यूब, और एन कितना है भाई फाइव, फाइव माइनस टू, थ्री का क्यूब, इट मीन्स 27 ही आ गए। बात को ध्यान समझो ना कि एन की वैल्यू क्या है 5, और नो फेस वाले कितने five minus two, it means three, three का क्यूब कितना आया 27। तो 27 तो मेरे पास क्यूब ऐसे हैं जिनका एक भी फेस नहीं दिखाई देगा, और 54 ऐसे हैं जिनका एक, एक ही फेस दिखाई देगा। तो यहां पर दोनों को ऐड कर लो तो कितना आ जाएगा, 7 और 4 11, 1 और 2 और 1 3, 81, कितना भाई 81। तो उस केस में 81 हो जाएगा। हाँ ये बात सही है, बहुत बढ़िया भाई धीरज। हाँ क्लियर है? हम्म, बातें समझ में आती हैं? हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छे रवि। हम्म, समझ में आता है ना? देखिए यहाँ पर चीजें ध्यान समझिए, ध्यान से समझिए। एटमोस्ट यदि लिखा है तो मीनिंग बदल गया। एटमोस्ट जैसे ही आया तो मीनिंग बदल गया। मीनिंग क्या बदला? एटमोस्ट का मीनिंग है ज्यादा से ज्यादा एक ही होना चाहिए, एक ही होना चाहिए तो इसका मीनिंग या तो एक भी ना हो या फिर एक हो, और जिसका एक भी फेस नहीं दिखाई देगा तो वो कितने आगे, जब ऐसे कितने स्मॉल क्यूब होंगे वो जिनका एक भी फेस नहीं दिखाई देगा वो 27। कैसे? क्योंकि एन की वैल्यू हमारी 5 आ चुकी है और जो लास्ट वाला फॉर्मूला है इसमें यदि मैं वैल्यू पुट कर दूं फाइव माइनस टू का क्यूब, क्लियर है, तो इसका मीनिंग 3 का क्यूब और 3 का क्यूब कितना होता है 27, तो 27 तो जिनका एक भी फेस नहीं दिखाई दे रहा है, और ऐसे कितने हैं जिनका एक फेस दिखाई दे रहा है वो 54 है, तो टोटल कितने आ गए 81। क्लियर है? चलो अब यहां से थोड़ा सा और चेंज करते हैं भी। देखिए अगला क्वेश्चन जरा यहां से समझने की कोशिश करना भाई, जो मैं बताने जा रहा हूं उसका जवाब देना भाई क्या है। देखिए यदि मैं कहता हूं भाई मेरे पास कोई एक ऐसा क्यूब है और इसको मैंने ऐसे बड़ा क्यूब ये है वाला है, क्लियर है, ऐसा कुछ हमें दिया गया है, इसको मैंने छोटे छोटे स्मॉल क्यूब में कट किया, ऐसा कुछ, हम्म, ऐसा कुछ है भाई, हम्म, इसको मैंने छोटे छोटे स्मॉल क्यूब में कट किया। तो पहले तो यहां पर बताइए टोटल कितने हैं। हम्म, हाँ भाई यहां पर टोटल कितने हैं जरा इस पर बताइए, हाँ जरा बताइए। हाँ कि टोटल कितने होंगे। टोटल यदि मैं निकालूंगा, टोटल कितने होंगे जरा देखना भाई, टोटल स्मॉल क्यूब कितने होंगे। तो टोटल निकालने का तरीका क्या था, लेंथ कितने पार्ट में डिवाइड है, 1 2 3 4 5, विड्थ कितने पार्ट में 1 2 3 4 5, और हाइट भी कितने पार्ट में 1 2 3 4 5। तो कितना हो गया टोटल हमारे पास, ये जो स्मॉल क्यूब होंगे 125 होंगे। क्लियर है? टोटल कितने होंगे भाई 125। क्लियर है? ये बात तो सभी को समझ में आ गई होगी कि टोटल कितने हैं 125। लेकिन भाई क्वेश्चन अब समझिए, क्वेश्चन क्या है। यदि भाई ऊपर की तरफ मैं टॉप और बॉटम में सेम कलर कर दूं, सेम कलर करने का मीनिंग है, मान लो मैंने ऊपर रेड कलर कर दिया, भाई टॉप में भी रेड है और बॉटम में भी रेड कलर किया, टॉप में रेड है बॉटम में भी मैंने क्या किया, रेड कलर किया, टॉप में रेड है बॉटम में भी रेड कलर किया। क्लियर है? ऊपर रेड है नीचे भी रेड है। अब इधर व्हाइट कलर कर दिया और इसके बैक में भी, पीछे भी व्हाइट है भी, ऑपोजिट फेसेस पर सेम कलर कर रहा हूं भाई, इन पर रेड है नीचे भी रेड है, इधर व्हाइट है तो इधर भी बैक में भी क्या कर रहे हैं भाई, व्हाइट कलर कर रहे हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आती है। अब यहीं पर ऐसा एक और काम करते हैं क्या कि एक फेस अभी बचा हुआ है ना, इस पर हम कर लेते हैं भी ब्लैक कलर, इधर भी ब्लैक है तो इसके अपोजिट फेस पर भी ब्लैक, दोनों तरफ ब्लैक ब्लैक कर देते हैं भैया। अब यहां पर क्वेश्चन के लैंग्वेज को आप लोग बड़े ध्यान से समझना भी, इधर भी ब्लैक है, इसके बैक में भी क्या है, ब्लैक कलर है। ठीक है, इन सब पर क्या हुआ भाई, ब्लैक कलर हुआ। तो देखो मैंने क्या बनाया कि टॉप पर रेड है, बॉटम पर भी रेड है, इधर व्हाइट है तो बैक में भी व्हाइट है, इधर ब्लैक है तो इधर भी क्या है, ब्लैक है, ऑपोजिट फेसेस पर सेम कलर है। तो अब ये बात बताओ भाई, ऐसे कितने स्मॉल क्यूब हैं, बात को ध्यान समझना, ऐसे कितने स्मॉल क्यूब हैं जिन पर तीनों कलर हुए हैं, ऐसे कितने स्मॉल क्यूब हैं जिन पर तीनों कलर हुए हैं, ये आपको बताना है भाई। Total number of small cube जिन पर तीनों कलर हुए हैं। अब एक बात समझने की है भाई, काउंट कैसे किए थे? काउंट तो बस आपको ऐसे करना, लेंथ कितने पार्ट में डिवाइड है, 1 2 3 4 5, विड्थ कितने में 1 2 3 4 5, और हाइट कितने में 1 2 3 4 5, तो 5 इंटू 5 इंटू 5 125 हो गया। हाँ भाई बिल्कुल सही कहा भाई। हाँ ये आ गया भाई, इसका मीनिंग जिन पर तीन कलर है, थ्री कलर वाले कितने भाई, तीनों कलर हुए हैं, तो वो है हमारे कितने भाई? 8 स्मॉल क्यूब ऐसे हैं जिन पर तीनों कलर हुए हैं। 8 स्मॉल क्यूब ऐसे हैं जिन पर तीनों कलर हुए हैं। अब रही बात, हाँ ध्यान सुनो, अब रही बात क्या, 2 ऐसे कितने हैं जिन पर only, only red and white. अब बताइए ऐसे कितने हैं जिन पर only red and white colour हुआ है, ओनली रेड एंड व्हाइट। ऐसे कितने हैं जिन पर only red and white colour हुआ है, केवल रेड और व्हाइट ही हुआ है, उसका जवाब बताइए। केवल रेड और व्हाइट, केवल रेड और व्हाइट 108। हाँ भाई शालू का आंसर भाई 108, ठीक है। शशांक कह रहे हैं भाई 24 होगा, 16 पवन का है भाई, हम्म, दोस्त 20 कह रहे हैं भाई, हाँ हम्म, चलिए हम्म, देखिए भाई हमें पता है कि कॉर्नर वाले, अब जैसे थ्री फेस वाले, थ्री फेस वाले तीन कलर तो उन्हीं पे हो सकते हैं ना जिनके तीन फेस दिखाई दे। भाई तीन फेस वाले तो यही है, कॉर्नर वाले के ही तीन फेस दिखते थे, आपको याद होगा भाई कॉर्नर वाले के ही तीन फेस दिखते थे, और कॉर्नर वाले कितने थे, 8 हैं, तो इसका मीनिंग 8 स्मॉल क्यूब ऐसे होंगे जिन पर तीनों कलर हुए हैं। ये बात तो समझ में आती है। अब रही बात only red and white, only red and white, केवल रेड और व्हाइट ही चाहिए। अब देखो ये तो तीन फेस वाला है, इस पर ओनली बोला तो इसका मीनिंग रेड व्हाइट ही चाहिए और कोई कलर नहीं चाहिए, तो इसको हटा दो। ये कॉर्नर वाला हटा, ये कॉर्नर वाला हट जाएगा, क्योंकि इधर इधर इस पर क्या होगा, ब्लैक कलर हुआ होगा। तो सिंपल सी बात है, इस वाली एज पर तीन स्मॉल क्यूब ऐसे हैं जिन पर रेड व्हाइट हुआ है, 1 2 3। इस वाली एज पर तीन स्मॉल क्यूब ऐसे हैं जिन पर रेड और व्हाइट कलर हुआ है, तो 1 2 3, 3 यहाँ है तो 3 नीचे भी होंगे भी, ये रहे 1 2 3, 6 इधर है तो 6 ही बैक में भी होंगे। तो टोटल 12 स्मॉल क्यूब ऐसे होंगे जिन पर 12 ऐसे होंगे जिन पर कितना भाई, कितना, जिन पर केवल रेड और व्हाइट कलर हुआ है, केवल रेड और व्हाइट। हाँ क्लियर है, बात को ध्यान समझिए। ओनली रेड एंड व्हाइट बोला ना, केवल रेड और व्हाइट ही चाहिए। रेड और व्हाइट इसका मीनिंग दो फेस वाले होंगे। अब वो दो फेस वाले कौन से हैं भाई, एक तो ये हुए ना, ये वाले भी दो फेस है, ये भी दो फेस है, लेकिन हमें कलर का कॉम्बिनेशन दिया क्या, रेड और व्हाइट। तो दो फेस वाले, एक तो ये वाले हैं ना, दो फेस यहां से दिख रहा है, यहां से दिख रहा है, लेकिन ये वाला क्यूब तीन जगह से दिख रहा था। तो red white red white red white, तो एक यहां पर इस एज पर कितने, 1 2 3, तीस, तीन स्मॉल क्यूब ऐसे हैं जिनके कितने फेस दिखाई दे रहे हैं अभी, दो फेस दिखाई दे रहे हैं। तीन इधर है तो तीन इधर है, तो कितने आए भाई छह, छह इधर है तो छह ही बैक में, तो कितने हुए बारह। तो ट्वेल्व स्मॉल क्यूब ऐसे हैं जिनके कितने फेस दिखाई दे रहे हैं, दो फेस, और जिन पर कौन सा कलर हुआ है, रेड एंड व्हाइट कलर हुआ है। ये बात समझ में आती है, रेड एंड व्हाइट कलर हुआ है। अब यदि मैं यहीं पर कहता हूं, हम्म, केवल अब यदि मैं इस ओनली वर्ड को हटा दूं, रेड और व्हाइट यदि कहता हूं, दोनों बातों में फर्क आ गया भैया। अब मैंने ये नहीं कहा कि only word, only red and white का मीनिंग क्या था कि केवल रेड और व्हाइट ही चाहिए। अब रेड एंड व्हाइट का यदि हम बात करें, रेड भी हो व्हाइट भी हो, दोनों कलर हो, इसके अलावा तीसरा यदि कलर है वो भी आ सकता है। अब चेंज आ जाएगा। अब आंसर बताओ भैया अब क्या होगा। अब यदि मैंने ओनली वर्ड हटा दिया, हमें क्या चाहिए, रेड कलर और व्हाइट कलर चाहिए, ओनली वर्ड हट गया है तो अब आंसर कितना आ जाएगा। अब बताइए आंसर कितना होगा। अब देखो इसका मीनिंग ये है कि जब ओनली वर्ड था तो इसका मीनिंग दो ही फेस दिखाई दे रहा है और केवल वही हो। अब जब ओनली वर्ड हट गया तो इसका मीनिंग रेड और व्हाइट के साथ साथ तीसरा कलर भी आ सकता है, लेकिन रेड व्हाइट तो होने चाहिए। तो रेड व्हाइट वाले ये तो थे ही, red white red white red white, तो ये भी तो आ गए ना कॉर्नर वाले, क्योंकि रेड और व्हाइट तो इन पर भी है भाई, भले ही ब्लैक कलर भी है लेकिन रेड व्हाइट तो इन पर भी है ना। तो इसका मीनिंग यहाँ पर कितने हुए, एक दो तीन चार पांच, पांच यहाँ है तो पांच नीचे, दस, दस इधर ही है तो दस बैक में, तो आंसर कितना है भाई ट्वेंटी। तो उस केस में आंसर कितना आ जाएगा भाई ट्वेंटी। तो ट्वेंटी स्मॉल क्यूब ऐसे होंगे जिन पर रेड एंड व्हाइट होंगे। क्लियर है ये बातें, पक्का डाउट तो नहीं है। चलिए अब मैं यदि कहता हूं कि भाई ऐसे कितने स्मॉल क्यूब हैं जिन पर केवल only white colour, only white, केवल व्हाइट कलर हुआ है, ऐसे कितने हैं। इसका मीनिंग कोई और दूसरा कलर नहीं चाहिए, केवल व्हाइट कलर चाहिए, ओनली व्हाइट। हाँ, ऐसे कितने हैं जिन पर केवल व्हाइट कलर, ओनली व्हाइट बोला भी, ओनली व्हाइट वाला वाले बताइए भाई कितने हैं, बताइए आंसर कितना होगा। ओनली व्हाइट, इसका जवाब दीजिए। अट्ठारह बोल रहे हैं कुछ बच्चे, हाँ भाई अट्ठारह पच्चीस, जवाब दो भाई, जवाब दीजिए, जवाब दीजिए। फिफ्टी, हाँ। देखो पहले इस लाइन को पढ़ो, इस वर्ड को पढ़ो भाई, लिखा क्या है, ओनली। ओनली व्हाइट का मीनिंग क्या है कि केवल व्हाइट कलर हो और कोई कलर ना आया हो, केवल व्हाइट। तो इसका मीनिंग एक ही फेस वाले, एक फेस वाले, केवल व्हाइट वाले, जो सिंगल फेस वाले व्हाइट वाले, तो ये रहे ना, ये वाले। ओनली वर्ड लिखा है वहां पर, ओनली व्हाइट लिखा है, केवल व्हाइट ही कलर हो और कोई कलर ना हो, इसका मीनिंग एक ही फेस दिखाई देगा।
एक फेस वाले, सिंगल फेस वाले तो ये है ना, तो यहाँ कितने हैं, 9 है, 9 इधर है तो 9 बैक में होंगे, तो कितने हुए भी 18। तो 18 स्मॉल क्यूब ऐसे हैं जी जिन पर केवल और केवल कितना भाई, केवल कौन सा कलर हुआ होगा, व्हाइट कलर। अब लेकिन यदि मैं ओनली वर्ड को हटा दूं, व्हाइट ही लिखे केवल व्हाइट कलर। अब यदि मैंने ओनली वर्ड हटा दिया, अब आपसे कहें भाई व्हाइट कलर वाले कितने हैं, जिन पर ऐसे कितने स्मॉल क्यूब है जिन पर व्हाइट कलर हुआ है, दोनों बातों में फिर फर्क आ गया भाई। मैंने इस बार क्या कहा, यहां से मैंने क्या कहा कि ऐसे कितने स्मॉल क्यूब हैं जिन पर व्हाइट कलर हुआ है, वो कितने होंगे। अब बताओ भाई, हाँ बताइए बताइए फटाफट बताइए, हाँ कितने होंगे, फटाफट जवाब दीजिए। अब आंसर कितना आएगा भाई? देखो मैंने ओनली व्हाइट नहीं कहा है, अब क्या कहा, व्हाइट कलर, तो व्हाइट कलर वाले कितने हैं? आंसर आ रहा है भाई 59, 80, 50। भाई ऐसे कितने स्मॉल क्यूब हैं भाई, छोटे छोटे कितने ऐसे स्मॉल क्यूब है जिन पर व्हाइट कलर हो गया है, वो उतने कितने भाई, ये बात। हाँ भाई आप सभी का आंसर भाई जो 50 आंसर दे रहे हैं उन सभी का आंसर बिल्कुल सही है, बहुत अच्छे भाई, 50 वाले बिल्कुल सही है। देखो भाई कैसे, देखो ओनली व्हाइट नहीं कहा था, व्हाइट कहा था तो व्हाइट इस पर भी है, इस पर भी है, सभी पर व्हाइट है, क्लियर है ना। इन सभी पर क्या है, व्हाइट है, यहाँ पर भी व्हाइट व्हाइट व्हाइट, सभी पर व्हाइट दिखाई दे रहा है। ओनली व्हाइट था तो मैंने एक फेस वाले लिए, जब व्हाइट का है तो इसका मीनिंग ये भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर कितने हैं, 5 है, 10, 15, 20, 25, तो इधर 25 है तो बैक में भी कितने होंगे 25, तो 25 और 25 टोटल कितने हुए भी 50। तो 50 स्मॉल क्यूब ऐसे होंगे जिन पर व्हाइट कलर हुआ हुआ। हम्म। ये बात है देखो, हम्म, समझ में आया। तो ये चीजें आपको ध्यान देनी है, ध्यान से समझना है इन चीजों को, क्योंकि यहाँ गलती नहीं करनी, क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझना, जवाब तभी देना है। पहले आपको क्या करना है, क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझना है कि क्वेश्चन क्या कहना चाहता है, ठीक है। चलिए अगला, अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगला क्वेश्चन क्या है ये समझने की। चलिए आपको बताना भी ये क्यूबॉइड है जिसकी डायमेंशन है 4 centimetre by 8 centimetre by 10 centimetre. 4 into eight into ten, four by eight by ten का हमें दिया है, क्यूबॉइड है और इसमें से हमने दो दो सेंटीमीटर वाले छोटे छोटे क्यूब कट किए, 2 centimetre by 2 centimetre by 2 centimetre के छोटे छोटे क्यूब हमने कट किए। तो आपको बताना है कि total number of small cube कितने होंगे, total number of small cube कितने होंगे ये आपको बताना है, ठीक है। अब टोटल कितने हैं आपसे ये भी पूछा गया, 2 फेस वाले, 3 फेस वाले, 4 फेस वाले कितने कितने होंगे ये आपसे पूछा है, ठीक है ना। 4 फेस वाले होंगे या नहीं होंगे, ठीक है, हाँ चलिए बताइए। अब देखो सिंपल सी बात है, मैं आपको यहाँ पर कुछ चीजें बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ, समझिए। सबसे पहले टोटल यदि आपको निकालना है टोटल कितने स्मॉल क्यूब होंगे, तो क्या करो, जैसे इसको इससे डिवाइड कर लो, एन वन डाल दो, क्योंकि यहाँ तो एन सेम नहीं रहेगा, क्यूब में और क्यूबॉइड में ये फर्क आ जाता है। तो इसका मीनिंग यदि हम देखें four by two, it means कितना भाई 2, तो एन वन आ गया एक तरीके से 2, ठीक है। या आप कह सकते हैं ये, ये आप मान लो उसकी लेंथ है, ये विड्थ है और ये हाइट है, तो हाइट इसका मीनिंग दो पार्ट में डिवाइड होगी। एन टू यदि हम देखें तो eight by two, eight by two का मीनिंग कितना आ गया भाई 4, 4, तो ये वाली जो विड्थ है वो 4 पार्ट में डिवाइड होगी। एन थ्री की यदि हम बात करें तो वो कितना टेन बाई टू, तो इसका मीनिंग कितना हो भाई, ये 5 पार्ट्स में डिवाइड होगी, होगी या नहीं। लेंथ 5 पार्ट में, क्लियर है, विड्थ 2 पार्ट में और हाइट कितने, विड्थ जो है 4 पार्ट में और हाइट कितने 2 पार्ट में डिवाइड होगी। तो आपको बताना है अभी टोटल कितने हैं। टोटल यदि आप देखेंगे तो इनकी मल्टीप्लाई कर दो, तो टोटल यदि निकालना है तो N one into N two into N three, तो यहां से एन वन कितना है हमारा 2, एन टू है 4, एन थ्री कितना है 5, तो पांच चौक बीस दूनी चालीस, तो टोटल कितने होंगे बेटा वो 40 होंगे। तो आंसर कितना है अभी 40। बहुत बहुत बढ़िया अभी, हाँ हम्म हम्म क्लियर है पक्का। अब यदि यहीं पर मैं कुछ चीजें लिख के दे रहा हूं, आप लोग ध्यान से समझना भी। हाँ, 1 फेस वाले, 2 फेस वाले और देख लीजिए भाई, 3 फेस वाले तो पता ही है, 3 फेस वाले कितने होंगे, कॉर्नर वाले होंगे। 3 फेस वाले कॉर्नर वाले होते हैं और कॉर्नर वाले कितने होंगे, 8 ही होंगे, वो तो ये बात समझ में आती है, क्लियर है। अब 2 फेस की यदि हम बात करें, 2 फेस वाले, हम्म, 2 फेस वाले के लिए फॉर्मूला लिख लो भाई, क्या, 4 into N one minus two plus four into N two minus two into plus four into N three minus two. Clear है? ये किसके लिए फॉर्मूला है भाई? टू फेस के लिए। कब? क्यूबॉइड में। अब यदि मैं थ्री फेस हुआ, टू फेस हुआ, वन फेस की यदि मैं बात करता हूं तो वन फेस के लिए जो फॉर्मूला है तो वो फॉर्मूला क्या है? Two into N one minus two into N two minus two plus two into N one minus sorry N two minus two into N three minus two plus two into N three minus two into N one minus two, ऐसे आप कर सकते हैं। ठीक है। और यहां से नो फेस का यदि आपको निकालना है, नो फेस वाले, ये क्यूबॉइड के लिए भी फॉर्मूले, तो ये क्या होगा? नो फेस वाले N one N one minus two into N two minus two into N three minus two. क्या ये बातें समझ में आती हैं? तो one face, no face, one face, two face और थ्री फेस, ऐसा कुछ। हाँ, ये किसके लिए है बेटा? ये है सब क्यूबॉइड के लिए है। जब कभी भी क्यूबॉइड की बात होगी तो आपको ये चीजें याद रखनी है, क्योंकि कई बार क्या होगा, यहाँ तो चलो फिर भी वैल्यू छोटी छोटी थी, हाँ, या आपसे चलो अब यदि मैं यहीं पर इसी क्वेश्चन के थ्रू आपसे पूछता हूं तो बताइए भाई टू फेस वाले कितने हैं? तो टू फेस वाले यदि एक तो ये है कि आप बना के बैठे वहां पर, और टू फेस वाले यदि आपको पता है भाई हाँ इस तरह से हम फाइंड कर सकते हैं, तो कैसे करेंगे? देखो यहां से, यहां से कैसे सॉल्व करेंगे, four into N one minus two, N one minus two, N one कितना है भाई हमारा two minus two, two minus two, clear है, plus four into N two minus two, N two कितना भी four minus two, plus four into N three minus two, N three कितना है भाई फाइव, फाइव माइनस टू, ऐसा हमने लिखा। तो टू माइनस टू ये तो जीरो आ गया, प्लस यहां से देखें two into four, four into two eight आ गया, प्लस यदि हम यहां से देखें तो तीन और बारह, चार तीन बारह, क्लियर है। तो यहां से देखो आठ प्लस बारह, तो इसका मीनिंग आ गया भाई कितना बीस। तो बीस स्मॉल क्यूब ऐसे होंगे जिनके दो फेस दिखाई दे रहेंगे। भाई यहां पर ये जो फॉर्मूले लिखे मैंने क्यूबॉइड के लिए लिखे हैं, ये सब किसके लिए है? क्यूबॉइड के लिए, ठीक है ना, क्लियर है। तो राइट आंसर इज ट्वेंटी। ट्वेंटी जो है वो कितने फेस वाले हैं? टू फेस वाले हैं, क्लियर। अब यदि नो फेस निकालना हो तो नो फेस वाले कितने होंगे? यदि आपसे ये पूछा जाए कि भाई बताओ भाई नो फेस वाले कितने हैं, तो नो फेस वाले के लिए आंसर क्या होगा? नो फेस वाले के लिए आंसर क्या होगा? ये देखिए, तो नो फेस हमें यदि निकालना है तो नो फेस, हाँ, के लिए क्या था, N N one minus two, N one कितना है भाई two, two minus two into four minus two into five minus two, तो ऐसा तो मुझे लग रहा है जीरो, तो इसका मीनिंग कोई भी ऐसा नहीं होगा जिसका एक भी फेस ना दिखाई दे, इसका मीनिंग सभी का एक कोई ना कोई फेस तो दिखाई दे रहा है, तो इसकी वैल्यू कितनी आगे भी जीरो होगी। क्लियर है? तो कोई भी नहीं होगा, एक भी ऐसा नहीं होगा, नो फेस वाला हमेशा यहाँ पर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा इस वाले का, ठीक है ना, पक्का। अब यहां से मैं एक और क्वेश्चन पूछना चाहता हूं भाई, यहां से एक बात को समझना भी, जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूं उस पर ध्यान देना। यदि मैं आपसे कहता हूं भाई एक क्यूबॉइड है जिसकी लेंथ है भाई five centimetre by three centimetre by one centimetre, एक क्यूबॉइड है जिसकी डायमेंशन है फाइव थ्री और one, five by three by one. अब इसमें से मैंने क्या किया, एक एक सेंटीमीटर के छोटे छोटे स्मॉल क्यूब कट किए, वन वन सेंटीमीटर के स्मॉल क्यूब मैंने कट किए। तो मैं कुछ बना के दिखा रहा हूं भाई, ऐसा देखिए जरा, क्योंकि यहां से मुझे कुछ समझाना है इसलिए आप लोग ध्यान से समझिए। हम्म। देखिए इसने कहा लेंथ एक तरीके से पांच है ना, और एक एक के हैं तो पांच पार्ट, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। और विड्थ को कितने पार्ट में, तीन, एक दो तीन, ठीक है। और हाइट तो वन है ही है अभी, ऐसा कुछ है, क्लियर। तो आपसे यदि मैं ये पूछता हूं भी टोटल कितने हैं, तो एन वन कितना हो गया, यहां से एन वन यदि आप देखें तो एन वन हो गया भाई हमारे पास पांच, एन टू कितना हो गया भाई, एन टू की यदि आप निकालें तो three by one it means three, और एन थ्री की यदि हम बात करें तो one by one it means one. तो इसका मीनिंग ये हुआ लेंथ कितने पार्ट में डिवाइड है, पांच, एक दो तीन चार पांच, आप ऐसे भी कह सकते हैं। विड्थ तीन में एक दो तीन, और हाइट कितने में, वन में है, तो टोटल कितने आएंगे, टोटल आया भैया N one into N two into N three, तो यहां से कितना आ गया भाई हमारा, आ गया भाई टोटल जो आया यहाँ पर, टोटल जो आता है हमारा वो कितना आ गया हमारा, यहाँ से फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन आ गया। हाँ टोटल कितना आया भाई फिफ्टीन, बहुत बढ़िया। लेकिन एक बात समझने की है कि आपको ये कैसे पता चलेगा, सुनिए भाई ध्यान समझिए, आपको फोर फेस वाले कितने होंगे, जरा इसका जवाब दो। फोर फेस ऐसे कितने स्मॉल क्यूब हैं जिनके चार फेस दिखाई दे रहे हैं, फोर फेस वाले कितने होंगे, ऐसे कितने स्मॉल क्यूब हैं जिनके चार फेस दिखाई दे रहे हैं। हम्म, फटाफट देखिए भाई बताइए। हम्म, फोर फेस वाले कितने भी, इसका जवाब दीजिए भी। नहीं है भाई। अली ने आंसर कहा भी नहीं, हाँ, दोस्त ने कहा भी सिक्सटीन है, रोबिन कह रहे हैं भाई चार है, आकाश ने चार कहा, कीर्ति चार, लव राठौर सिक्सटीन, सिक्सटीन, फोर फेस वाले कह रहा हूं बेटा, फोर फेस वाले। हाँ अली कह रहे हैं भाई सात है, फोर फेस। हाँ भाई, हाँ ध्यान सुनो, समझिए भाई, ध्यान समझिए। अब यहां जो फोर फेस वाले हैं, फोर फेस वाले केवल हमारे पास चार हैं। अब यहां पर कॉर्नर वाले, अब देखो मैं एक बात बताऊंगा, वहां से आपको लिंक मैं सिखाऊंगा, उन चीजों की बात मैं बताऊंगा। देखो फोर फेस किन में बनता, हर किसी क्यूबॉइड में फोर फेस वाले नहीं होते, हर किसी क्यूबॉइड में फोर फेस वाले नहीं होते। अब आप कहेंगे सर वो कैसे पता चलेगा अभी फोर फेस वाले हैं, इसमें है या नहीं है? वो ऐसे पता चलेगा यदि एन वन, एन टू या एन थ्री में से किसी भी एक की वैल्यू वन हो गई। इट मीन्स वन तो तभी होगी ना कि जो बड़ा वाला जो क्यूबॉइड है और जो छोटे छोटे क्यूब है कोई भी एक डायमेंशन मैच कर जाए। कहने का मीनिंग ये है, यदि बड़े जो क्यूबॉइड है उसकी कोई डायमेंशन और जो छोटा छोटा क्यूब है उसकी कोई भी डायमेंशन मैच कर जाए। अब जरा देखो इसकी भी हाइट वन है, इसकी भी हाइट वन है एक तरीके से, तो बराबर हुआ। या आप दूसरे वे में ये भी कह सकते हैं कि एन वन, एन टू या एन थ्री में से किसी की भी एक की वैल्यू, किसी भी एक की वैल्यू वन यदि आ गई है तो समझ जाओ उस क्यूबॉइड का जो कॉर्नर वाले हैं उनके तीन नहीं चार फेस दिखाई देंगे। इट मीन्स उनमें चार फेस वाले होंगे, तीन वाले होंगे और दो वाले होंगे। समझ में आती ना भाई? कैसे पता चलेगा? यदि बड़े वाले जैसे क्यूबॉइड है उसकी कोई डायमेंशन जो क्यूब है उसकी डायमेंशन से मैच कर गए, जैसे यहाँ इसकी हाइट वन है, इसकी भी वन है, तो वन बाई वन। या दूसरे वे में मैंने क्या बताया, एन वन, एन टू या एन थ्री में से किसी भी एक की वैल्यू यदि वन आ गई है तो समझ जाइए कि कॉर्नर वाले के तीन नहीं चार फेस दिखाई देंगे। अब आप कहेंगे सर वो कैसे? जरा देखो यहां पर यदि इसको ध्यान से देखते हैं, इसको है तो ये एक सिंगल ही ना, ये यहां से भी दिखाई दे रहा है, यहां से भी दिखाई दे रहा है, यहां से भी, तीन साइड से दिख रहा है, लेकिन वो नीचे से भी तो दिखाई दे रहा है। इसके कितने फेस दिखाई दे रहे हैं? चार। इसी तरह इसके ये यहां से, यहां से, बैक से और नीचे से, इसके भी कितने? चार, इसके भी ऐसे और इसके भी ऐसे। तो इसका मीनिंग मेरे पास हुआ क्या, मेरे पास चार स्मॉल क्यूब ऐसे हैं जिनके फोर फेस दिखाई दे रहे होंगे। फोर फेस वाले कितने भाई? चार हैं। ये बात समझ में आते हैं? फोर फेस वाले कितने हैं? चार हैं। बात को ध्यान समझिए, ये वाला जो क्यूब है ये है तो एक ही, और इसके कितने फेस दिखाई दे रहे हैं? तीन नहीं चार, क्योंकि ये यहां से, यहां से, यहां से और नीचे से भी दिखाई दे रहे हैं। तो इसके कितने फेस है भाई? चार फेस दिखाई दे रहे हैं। इसके भी कितने? चार, इसके भी चार, इसके भी चार। इट मीन्स इस बार कॉर्नर वाले के तीन नहीं चार फेस दिखाई दे रहे हैं। तो चार फेस वाले कितने हो गए? चार। अब जब ये चार फेस वाला है, ये भी चार फेस वाला, ये भी चार फेस वाला, ये भी चार फेस वाला। अब इनके बराबर में जो आएगा, बराबर में कौन से? एक तो ये, एक दो तीन, एक यहाँ बीच में है, एक दो तीन और ये तीन। ये जो मैंने राइट टिक की है, ये सबके कितने तीन फेस दिखाई देंगे, इन सबके कितने भाई तीन फेस दिखाई देंगे। अब आप कहेंगे सर तीन कैसे दिखाई दे रहे हैं, देखो ये यहाँ से एक दो और नीचे से भी दिखाई देगा तीन, इसी तरह यहाँ से, यहाँ से और नीचे से भी, यहाँ से, यहाँ से और नीचे से भी। तो तीन यहाँ है, तीन यहाँ है, तीन और तीन छः, सात और आठ। इसका मीनिंग थ्री फेस वाले इसमें कितने होंगे, थ्री फेस वाले कितने हैं बेटा, इसमें आठ हैं। इसमें थ्री फेस वाले कितने हैं भाई, आठ हैं। क्लियर है। अब रही बात, रही बात कितना भी टू फेस वाले। अब टू फेस वाले कितने होंगे, यहां पर आ जाएगा, टू फेस वाले यहां आ गए। देखो ये वाला जो है, ये वाला जो क्यूब है ऊपर से भी नजर आ रहा है, नीचे से भी नजर आ रहा है। ये वाला यहां से भी नजर आ रहा है, नीचे से भी नजर आ रहा है, यहां से भी नजर आ रहा है, यहां से भी नजर आ रहा है। तो इसका मीनिंग जो टू फेस वाले हैं तो एक दो तीन, तो तीन स्मॉल क्यूब ऐसे होंगे, तीन स्मॉल क्यूब ऐसे होंगे जिनके दो फेस नजर, आ, दो फेस नजर आ रहे हैं। अब यदि आप देखें तो इन सबको यदि आप जोड़ेंगे तो देखो आठ और चार बारह और तीन पंद्रह, देखो टोटल सम पंद्रह आ गया ना। और वहां पर भी स्मॉल क्यूब कितने थे, पंद्रह ही थे, टोटल कितने थे, पंद्रह थे, और इनका सभी का सम भी कितना आ गया, पंद्रह आ गया। तो समझ में आए ना। हाँ, फेस सरफेस फेस, इसका मीनिंग, हाँ फेस का मीनिंग ये होता है बेटा, हाँ देखो जैसे ये बॉक्स है, इसमें यदि आप देखें ये जो है, ये क्यूब जो है, क्यूब में इनको फेस कहते हैं। बड़े ये जैसे ये क्यूबॉइड है, इसको ये फेस है, इसका एक फेस ये है, एक फेस ये है। अब जैसे छोटे छोटे होंगे तो उनमें भी तो ऐसे ही फेस होंगे, ये एक फेस है, ये फेस है, ये फेस है, इस तरह से चलता है। पक्का ये चीजें समझ में आती हैं, डाउट तो नहीं है, क्लियर है? तो बेटा इन चीजों को बड़े ध्यान से समझते जाना, ठीक है। मैंने आपको क्या सिखाया, कॉर्नर वाले के चार तभी दिखाई दे सकते हैं, चार फेस तभी दिखाई दे सकते हैं जब बड़े वाले की कोई एक डायमेंशन और छोटे वाला जो छोटे छोटे क्यूब हमने कट किए उनकी डायमेंशन मैच कर जाए, सेम हो। जैसे यहाँ इसकी डायमेंशन वन थी, ये भी वन थी, one by one it means one आ गया, ठीक है। तभी वो क्या कर सकते हैं, कॉर्नर वाले के कितने फेस दिखाई देंगे, चार। तो यदि कॉर्नर वाले के चार हैं तो उसके बराबर वाले के तीन होंगे, फिर ये तीन है, ये तीन है, ये तीन है, और उससे अंदर जाएंगे तो फिर दो। इट मीन्स डिक्रीजिंग ऑर्डर में चार तीन दो ऐसे वो चलता रहता है। क्लियर है पक्का? तो बेटा आज के लिए इतना ही, और भी सेशन को लाइक और शेयर करते जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर नेक्स्ट क्लास में फिर नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं, नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you so much.